Hello guys, so I hope आप सब अच्छे होंगे। सो, आज हम पढ़ने जा रहे हैं अपना CONDUCTOMETRIC TITRATION और उस CONDUCTOMETRIC TITRATION का मैं नेक्स्ट पार्ट मतलब सेकंड पार्ट आज कवर करूंगा, ठीक है। तो CONDUCTOMETRIC TITRATION, ठीक है, we are studying about CONDUCTOMETRIC TITRATION। एक पार्ट हम ऑलरेडी कवर इसका कर चुके हैं, है ना। CONDUCTOMETRIC TITRATION का एक पार्ट मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ कि CONDUCTOMETRIC TITRATION क्या होता है। तो अब ध्यान से समझना, ये जो सेकंड पार्ट है काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होने जा रहा है क्योंकि इसमें मैं इसके और डिटेल वाले जो पार्ट्स हैं, जो इसके CONDUCTOMETRIC TITRATION के टाइप्स होते हैं, वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। जैसे स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का केस मैंने बता दिया था, तो सेकंड केस जो मैं ले रहा हूँ वो अब ले रहा हूँ मैं टाइट्रेशन या CONDUCTOMETRIC TITRATION of weak acid, CONDUCTOMETRIC TITRATION of weak acid, और वीक एसिड के साथ मैं टाइट्रेट कर रहा हूँ, एनालाइट हो गया उसको टाइट्रेट कर रहा हूँ स्ट्रॉन्ग बेस के साथ, ठीक है। इसके साथ हम क्या ले रहे हैं, we are considering strong base. तो हम वीक एसिड के साथ स्ट्रॉन्ग बेस को कंसीडर कर रहे हैं। तो हम अगर वीक एसिड के साथ स्ट्रॉन्ग बेस को कंसीडर कर रहे हैं तो इस केस में होता क्या है कि जब आप वीक एसिड के साथ स्ट्रॉन्ग बेस कंसीडर कर रहे हो तो वीक एसिड, वीक एसिड लाइक मैंने यहाँ पर एक एसिड ले लिया C S three C O H। Weak acid क्या ले लिया, लाइक मैंने यहाँ पर एक वीक एसिड C S three C O H ले लिया, वीक एसिड हो गया। और इस वीक एसिड के साथ मैंने एक स्ट्रॉन्ग बेस लाइक NaOH ले लिया, ठीक है। वीक एसिड के साथ एक स्ट्रॉन्ग बेस लाइक मैंने क्या ले लिया, NaOH ले लिया। तो ये जो वीक एसिड है ना, जो आपको वर्सेस से पहले लिख के दिया जाता है, इसको एनालाइट कहते हैं। Now this is called analyte, इसको हम क्या कहते हैं, इसको एनालाइट कहते हैं। और जो वर्सेस के बाद वाली चीज़ होती है उसको हम टाइट्रेंट कहते हैं, ठीक है ना। मतलब इसको हम ब्यूरेट के अंदर भरेंगे, you can say, इसको हम किस में डालेंगे, ब्यूरेट में डालेंगे। तो जब आप एनालाइट मतलब एसिटिक एसिड की रिएक्शन अगर मैं NaOH से कराता हूँ तो यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा, एक तो ये H पॉजिटिव ये OH नेगेटिव आएगा, तो एक तो न्यूट्रल वाटर मॉलिक्यूल मिलेगा, और एक मुझे क्या मिलेगा, sodium salt of carboxylic acid, that is we will get C S three C O N A, यही तो मिलेगा, C S three C O N A मिलेगा, ठीक है। तो एक तो हमें एसिटिक एसिड मिलेगा, दूसरा हमें क्या मिलेगा, sodium salt of carboxylic acid, ठीक हो गया। अब इसमें एक फैक्टर लगता है जिसको कहते हैं कॉमन आयन इफेक्ट, ठीक है। इसमें एक फैक्टर लगता है जो क्या क्या कहलाता है, कॉमन आयन इफेक्ट कहलाता है। ना अब हम देखते हैं कि कॉमन आयन इफेक्ट बेसिकली क्या होता है। सो, अगर मैं बात करूं कॉमन आयन इफेक्ट की, कॉमन आयन इफेक्ट क्या होता है, तो जैसे आप दो बीकर लेते हैं, ठीक है, दो क्या ले लिए हमने, बीकर ले लिए, ये दो बीकर ले लिए मैंने, ठीक है। इस एक बीकर में मैंने क्या डाला, इस एक बीकर में मैंने यहाँ पर हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाल दिया HCl, और दूसरे बीकर में मैंने यहाँ पे वाटर डाल दिया, ठीक है। इसके अंदर HCl है और इसके अंदर क्या है, वाटर है। तो HCl के अंदर सबसे पहले आपने क्या ऐड किया, एसिटिक एसिड ऐड किया C S three C O H, और सिमिलरली मैंने वाटर के अंदर भी क्या ऐड किया, एसिटिक एसिड ऐड किया C S three C O H।
अब देखो ये जो एसिटिक एसिड है ना, ये एसिटिक एसिड भी क्या रिलीज करेगा, एसिटिक एसिड भी H पॉजिटिव आयन को रिलीज करेगा, यस और नो। एसिटिक एसिड तो H पॉजिटिव आयन को रिलीज करेगा ना, और साथ ही साथ ये जो HCl है ये भी तो H पॉजिटिव आयन रिलीज करेगा, यहाँ भी H पॉजिटिव आयन रिलीज करेगा और वाटर भी क्या रिलीज करता है, H पॉजिटिव आयन रिलीज करता है। लेकिन अगर मैं एसिडिटी की बात करूं तो C H three C O O H यानी कि एसिटिक एसिड और वाटर में कौन ज़्यादा एसिडिक है, ऑब्वियस है एसिटिक एसिड ज़्यादा एसिडिक है एज कंपेयर ऑफ वाटर। लेकिन अगर मैं यहाँ एसिडिटी की कंपैरिजन करूँ between acetic acid and hydrochloric acid, then you will say obvious है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड ज़्यादा एसिडिक होता है। तो हो तो क्या रहा है कि दोनों ही जगह पे आयन प्रोड्यूस हो रहे हैं, दोनों ही जगह पर क्या हो रहे हैं, आयन प्रोड्यूस हो रहे हैं। बट यहाँ पर HCl स्ट्रॉन्ग एसिड है तो ये क्या करेगा, इस H पॉजिटिव आयन के इफेक्ट को सप्रेस कर देगा, इस H पॉजिटिव आयन के इफेक्ट को क्या कर देगा, सप्रेस कर देगा। यानी कि एसिडिटी यहाँ पे एसिटिक एसिड की वजह से नहीं होगी, एसिडिटी यहाँ पर हाइड्रोक्लोरिक एसिड की वजह से होगी। लेकिन जब वाटर में आप एसिटिक एसिड ऐड करोगे तो यहाँ पर एसिटिक एसिड का H पॉजिटिव आयन वाटर के H पॉजिटिव आयन के इफेक्ट को सप्रेस कर देगा, क्योंकि यहाँ पर वाटर से ज्यादा एसिडिक कौन है, यहाँ पर वाटर से ज्यादा एसिडिक है एसिटिक एसिड। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर आप एसीटेट आयन की बात करते हो, जो एसीटेट आयन बन रहा है, इसका इफेक्ट HCl में, ये जो H पॉजिटिव आयन बन रहा है, और इसका इफेक्ट वाटर में, अगर दोनों को कंपैरिजन करोगे तो ये इफेक्ट वाटर में बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है। तो इसको कहते हैं कॉमन आयन इफेक्ट कि जो स्ट्रांग होता है वो वीक वाले के इफेक्ट को क्या कर देता है, सप्रेस कर देता है। जो स्ट्रांग होता है वो वीक के इफेक्ट को सप्रेस कर देता है, ठीक है। आपको ये समझ में आ गया। अब हम आगे ग्राफ की ओर बढ़ते हैं। हमें जो ग्राफ प्लॉट करना है वो weak acid versus strong base में ग्राफ प्लॉट करना है। तो यहाँ पे मैं ग्राफ प्लॉट करता हूँ, फिर मैं समझाता हूँ आपको। तो लाइक, अ, यहाँ पर एक इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। एक बॉक्स जैसा मैं बना रहा हूँ और उस बॉक्स के अंदर फिर मैं आपको कंडक्टेंस शो करता हूँ इसका, ठीक है। तो लाइक ये हमने एक बॉक्स ले लिया, ठीक है। तो यहाँ ऊपर की साइड में दिखा रहा हूँ कि कंडक्टेंस इंक्रीज हो रहा है और यहाँ पर मैं जो भी वॉल्यूम ऐड करूंगा, जो भी टाइट्रेंट है उसका जितना भी वॉल्यूम मैं ऐड करूंगा, ठीक है ना, तो वॉल्यूम ऑफ टाइट्रेंट आ गया। इस साइड में क्या आ गया, वॉल्यूम ऑफ टाइट्रेंट, जितना भी हम वॉल्यूम ऐड करेंगे वो सब यहाँ पर आने वाले हैं। तो इनिशियली आपके पास, अ, क्या है, वीक एसिड है, वीक एसिड है तो यहाँ पर सबसे पहले एक डिप मिलती है। अब मैं बताता हूँ डिप क्यों मिलती है। डिप के बाद फिर ग्राफ कंटिन्यूसली इस तरह से कॉन्स्टेंटली इंक्रीज करता है, ठीक है, इस तरह से इंक्रीज करता है। और उसके बाद जैसे कि ये एक ग्राफ हो गया फर्स्ट, ये ग्राफ हो गया सेकंड, और उसके बाद कंडक्टेंस सडनली हाई हो जाने लगता है, मतलब कंडक्टेंस फिर बढ़ने लगता है, ऊपर की ओर कंडक्टेंस जाने लगता है। ये तीसरा ग्राफ हो गया, ठीक है। तो इस पॉइंट को कहते हैं एंड पॉइंट। इस पॉइंट को क्या कहते हैं, एंड पॉइंट कहते हैं। Now this is called end point. अब जरा इस ग्राफ को ध्यान से समझने की कोशिश करना। ये जो ग्राफ आपके सामने बना रखा है, तो फर्स्ट इनिशियली क्या होता है, इनिशियली जब इस ग्राफ को देखते हैं तो सबसे पहले हमको डिप देखने के लिए मिल रही है। तो डिप देखने का मतलब क्या है कि सॉल्यूशन में क्या प्रेजेंट था, सॉल्यूशन में H पॉजिटिव आयन प्रेजेंट था। मैं पहले डिप की बात करता हूँ, ये क्या है ना, ये डिप है, तो पहले मैं इस डिप की बात करता हूँ कि सबसे पहले आपको डिप देखने के लिए क्यों मिल रही है। डिप इसलिए आ रही है क्योंकि H positive ion, H positive ion is replace by Na positive ion, H positive ion is replace by Na positive ion. ऐसा होगा कि नहीं होगा? क्योंकि जब आप क्या करोगे, एसिटिक एसिड है, इस एसिटिक एसिड में C S three C O negative और H पॉजिटिव है, और आपने इसमें क्या किया, हमने इसमें Na पॉजिटिव और OH नेगेटिव आयन को ऐड कर दिया। ये OH नेगेटिव आयन इस H पॉजिटिव से मिलकर क्या बना देगा, वाटर मॉलिक्यूल बनाएगा कि नहीं बनाएगा? तो सॉल्यूशन में H पॉजिटिव की जगह कौन ले रहा है, Na पॉजिटिव आयन ले रहा है कि नहीं ले रहा है? सॉल्यूशन में H पॉजिटिव की जगह कौन ले रहा है, Na पॉजिटिव आयन ले रहा है। और अगर मेरी प्रीवियस लेक्चर्स की वीडियो आप देखोगे तो मैंने बता रखा है कि H पॉजिटिव आयन का molar conductance abnormally Na positive से काफी काफी हाई होता है। ग्रोथस ड्रैपर लॉ, ग्रोथस मैकेनिज्म लगती है उसके अंदर, ये आपको प्रीवियस क्लास में समझा रखा है, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो H पॉजिटिव आयन का जो कंसंट्रेशन है एबनॉर्मली Na पॉजिटिव से काफी ज्यादा क्या होता है, हाई होता है। सो, इसीलिए जब H पॉजिटिव था तो कंडक्टेंस ज्यादा होगा, लेकिन जैसे ही H पॉजिटिव की जगह Na पॉजिटिव आएगा तो कंडक्टेंस कम हो जाएगा ना, क्योंकि H पॉजिटिव की तरह Na पॉजिटिव का कंडक्टेंस उतना ज्यादा नहीं है। तो इसीलिए यहाँ पर हमको पहले क्या मिलती है, एक डिप देखने के लिए मिलती है। तो ये डिप किस वजह से आ रही है कि H positive ion Na positive ion से रिप्लेस हो जा रहा है। दूसरा, उसके बाद हमारे पास एसिटिक एसिड है, ठीक हो गया, एसिटिक एसिड है, तो यहां पर क्या होता है, सप्रेशन होता है, suppression of dissociation of acetic acid by the presence of C S three C O N A. मतलब जब यहां पर रिएक्शन हो रहा है, ऊपर हमने जो रिएक्शन दिखा रखा है ये देखो, जब यहां पर एसिटिक एसिड है और एसिटिक एसिड से क्या बन रहा है, C S three C O N A बन रहा है। तो ये जो होता है ना एसिटिक एसिड, ये वीक होता है, ये क्या होता है, वीक होता है, जबकि C S three C O N A क्या होता है, ये एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, ये क्या है, एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है। तो अगेन कॉमन आयन इफेक्ट लग रहा है कि ये स्ट्रॉन्ग वाला एक वीक वाले के इफेक्ट को खत्म करता है, मतलब सप्रेस कर देता है। तो यहाँ से क्या हो रहा है, एसिटिक एसिड यहाँ पर खत्म होता जा रहा है, मतलब अब यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हम एसिटिक एसिड के अंदर बेस को मिला रहे हैं, तो जिसकी वजह से हो क्या रहा है, जो एसिटिक एसिड है ना उसका कंडक्टेंस कम होता जा रहा है और वहां पर sodium salt of carboxylic acid आ रहा है। और इस पॉइंट पर पहुंचने के बाद जितना भी कार्बोक्सिलिक एसिड था वो सब का सब खत्म हो गया। This is called end point. सारा का सारा कार्बोक्सिलिक एसिड अब हमारा खत्म हो गया। उसके बाद फर्दर आप जब कंटिन्यूसली वहां पर NaOH को मिलाते रहोगे, फर्दर जब आप NaOH को मिलाते रहोगे तो किसका कंडक्टेंस बढ़ता जाएगा, OH नेगेटिव आयन का कंसंट्रेशन अब बढ़ता जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अब सिर्फ और सिर्फ एनालाइट NaOH ऐड कर रहे हैं, तो इसलिए हमें इस तरीके का ग्राफ देखने के लिए मिल रहा है। सबसे पहले डिप आती है, क्यों? क्योंकि H positive ion Na positive से रिप्लेस हो जाता है। उसके बाद सोडियम सॉल्ट मतलब जो sodium salt of carboxylic acid बन रहा है वो एसिटिक एसिड के इफेक्ट को सप्रेस करता है, तो इसलिए ग्राफ इनिशियली ग्रेजुअली इंक्रीज करता है हल्के हल्के करके, ठीक हो गया, क्योंकि एसिटिक एसिड एक वीक एसिड है और हल्के हल्के वो खत्म होते जा रहा है, उसकी जगह पे कौन आ रहा है, sodium salt of carboxylic acid आ रहा है। इस पॉइंट पर जाकर सारा का सारा सोडियम एसिटिक एसिड खत्म हो गया, एंड पॉइंट आ गया। अब फर्दर जो ग्राफ इंक्रीज होगा वो सिर्फ और सिर्फ किसका होगा, OH नेगेटिव आयन की वजह से होगा। सिर्फ किसकी वजह से होगा, OH नेगेटिव आयन की वजह से जो है वो ग्राफ क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, ठीक हो गया। नेक्स्ट जो मैं ग्राफ आपको बता रहा हूँ CONDUCOMETRIC TITRATION में, ये आपको आई होप तो समझ में आ गया होगा इसलिए, अगर समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करेंगे मुझे, ठीक है, जो भी डाउट होगा। तो नेक्स्ट ग्राफ हम पढ़ने जा रहे हैं CONDUCOMETRIC TITRATION, ये TITRATION पढ़ने जा रहे हैं हम स्ट्रॉन्ग एसिड, ठीक है, हम पढ़ने जा रहे हैं स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड ले लिया, strong acid versus strong acid versus weak base, strong acid versus weak base. तो स्ट्रॉन्ग एसिड का TITRATION हम किसके साथ पढ़ रहे हैं, वीक बेस के साथ पढ़ रहे हैं, strong acid versus weak base. तो जैसे आपने एक स्ट्रॉन्ग एसिड ले लिया लाइक HCl, ठीक है, और वीक बेस लाइक मैंने ले लिया यहाँ पर NH4OH, वीक बेस के ले लिया लाइक मैंने यहाँ पर NH4OH ले लिया। तो ये क्या है, स्ट्रॉन्ग है, ये वीक है। जब ये आपस में रिएक्शन करता है तो यहाँ से बनता है वाटर मॉलिक्यूल, क्या बनेगा, वाटर मॉलिक्यूल प्लस क्या बनेगा, NH4Cl। तो एक चीज़ यहाँ पर देखने वाली अगेन ये है कि ये जो कंपाउंड बन रहा है ना NH4Cl, ठीक है ना, ये तो स्ट्रॉन्ग है, नो डाउट ये स्ट्रॉन्ग है, ये तो वीक है क्योंकि अमोनियम हाइड्रोक्साइड वीक होता है, बट ये जो NH4Cl बन रहा है ना, ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है। क्या होता है, ये एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है। तो पहले तो ये समझने वाली बात है, ठीक है। अब ग्राफ को समझना, स्ट्रॉन्ग एसिड में आप वीक बेस को मिला रहे हो, क्या कर रहे हो आप, स्ट्रॉन्ग एसिड में वीक बेस को मिला रहे हो। तो जब स्ट्रॉन्ग एसिड में वीक बेस मिलाते हैं, ठीक है, समझ लिया NH4OH बन रहा है एंड NH4Cl बन रहा है। तो यहाँ पर अगेन मैं एक कंपार्टमेंट इस तरह से ले लेता हूँ, एक बॉक्स बना लेते हैं। एक साइड तो CONDUCTANCE इंक्रीज होगा, आपको you know that, ये हमने पहले एक ग्राफ में पढ़ लिया। एक साइड क्या बढ़ रहा है, CONDUCTANCE इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पर वॉल्यूम ऑफ टाइट्रेंट आ रहा है, इधर की साइड क्या आ रहा है, वॉल्यूम ऑफ टाइट्रेंट आ रहा है। अब एक साइड CONDUCTANCE और एक साइड क्या, वॉल्यूम ऑफ टाइट्रेंट है। तो इनिशियली ग्राफ देखो स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड है तो CONDUCTANCE हाई होगा इनिशियली, फिर स्लोली स्लोली CONDUCTANCE क्या करेगा, ग्रेजुअली CONDUCTANCE डिक्रीज करता है, हल्के हल्के CONDUCTANCE डिक्रीज करता है, और उसके बाद CONDUCTANCE कांस्टेंट हो जाता है, वॉल्यूम के पैरेलल चलता रहता है। तो यहाँ पर क्या आता है, इस पॉइंट पर आता है एंड पॉइंट, यहाँ पर क्या आता है, यहाँ पर हमको एंड पॉइंट देखने के लिए मिलता है। तो सबसे पहले वाले ग्राफ में हो क्या रहा है, जो CONDUCTANCE है वो डिक्रीज कर रहा है। CONDUCTANCE क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो हमारा H पॉजिटिव आयन है, जो भी H पॉजिटिव आयन है वो रिप्लेस हो रहा है OH नेगेटिव आयन की वजह से, ठीक है। क्योंकि आप क्या कर रहे हो, आप स्ट्रॉन्ग एसिड HCl के अंदर NH4OH को ऐड कर रहे हो, है कि नहीं।
तो जब आप एसिड में बेस को इंक्रीज डालोगे तो ऑब्वियस है ना, जब एसिड में बेस जाएगा तो कंडक्टेंस डिक्रीज करेगा, तो इसीलिए यहाँ पर स्लोली स्लोली क्या होता जा रहा है, कंडक्टेंस डिक्रीज होता जा रहा है। और ऑलमोस्ट जब ये इस पॉइंट पर पहुंचता है, एंड पॉइंट पर पहुंचता है, तो सारा एसिड वहां पर हमारा क्या हो चुका होता है, खत्म हो चुका होता है, ठीक है। सारा का सारा एसिड जो है वो हमारा लगभग लगभग खत्म हो चुका होता है। तो लेट्स से ये फर्स्ट पार्ट था, यहाँ पर हमारा इस पॉइंट पे आके पूरा का पूरा एसिड न्यूट्रल हो गया। और ये सेकंड पार्ट की बात जब मैं करता हूँ कि ग्राफ न्यूट्रल हो जा रहा है, तो सेकंड पार्ट में क्या हो रहा है, कॉमन आयन इफेक्ट लग रहा है। सेकंड आयन इफेक्ट में क्या लग रहा है, common ion effect. Common ion effect किसका, एक तो हमारे पास N H four positive, N H four O H है, तो इसका N H four positive ion. दूसरा हमारे पास एन एच फोर सी एल है, तो इसका एन एच फोर पॉजिटिव आयन। तो हमें दोनों जगह से एन एच फोर पॉजिटिव देखने के लिए मिल रहे हैं ना। तो यहाँ पर हमारा क्या लग रहा है, कॉमन आयन इफेक्ट लग रहा है। और जो एन एच फोर सॉल्यूशन है, ठीक है ना, और जब उसमें आप एन एच फोर ओ एच को ऐड कर रहे हो, ठीक है, तो N H four O H suppress हो जाता है। एन एच फोर ओ एच का जो इफेक्ट है, एन एच फोर ओ एच का इफेक्ट जो है वो सप्रेस हो जाता है किसकी वजह से, स्ट्रॉन्ग एन एच फोर सी एल की वजह से। Strong N H four C L weak N H four positive के इफेक्ट को सप्रेस कर देता है, दबा देता है, क्योंकि N H four C L strong है। जब आप एच सी एल में एन एच फोर ओ एच मिलाओगे तो एन एच फोर सी एल बनेगा कि नहीं बनेगा, वो N H four C L N H four O H का जो एन एच फोर पॉजिटिव या अमोनियम आयन आ रहा है, इसके इफेक्ट को सप्रेस कर देता है। तो इसीलिए यहाँ पर ग्राफ जो है वो कांस्टेंट हो जाता है, क्योंकि वीक एसिड वीक बेस ज्यादा स्ट्रॉन्ग तो होते नहीं है, तो OH नेगेटिव आयन की वजह से तो ज्यादा कंडक्टेंस आता नहीं है यहाँ पर। दूसरा यहाँ पर कॉमन आयन इफेक्ट लग जाता है कि जो वीक बेस है उसमें वो भी N H four positive ion दे रहा है, और जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है वो भी N H four positive ion दे रहा है। तो स्ट्रॉन्ग वाला क्या करेगा, वीक वाले के इफेक्ट को सप्रेस कर देगा। ये हमने, मैंने तुम्हें एसिडिक एसिड को वाटर में डिसॉल्व करके और एसिडिक एसिड को हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डिसॉल्व करके दिखाया था कि क्या लगता है वहां पर हमारा कॉमन आयन इफेक्ट लगता है। एक ग्राफ और समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि आपको दे दिया जाता है, नेक्स्ट ग्राफ है ये, फोर्थ या फिफ्थ ग्राफ जो भी है देख लेना। जैसे कि आपको दिया जाता है लाइक वीक एसिड, अब हमको एसिड वीक कर दिया, ठीक है, तो वीक एसिड कर देते हैं। वीक एसिड में आपने मिला दिया, वीक एसिड वर्सेस कर देते हैं कि वीक एसिड का हम TITRATION करने जा रहे हैं किसके साथ, weak acid, weak acid versus weak base, weak acid versus weak base, weak acid versus weak base. तो weak acid versus weak base का जब हमने TITRATION किया तो वीक एसिड लाइक मैंने ले लिया यहाँ पर, अब दोनों ही चीजें वीक वीक हैं, देखो लाइक मैंने ले लिया C S three C O H, weak acid है, और मैंने एसिड बेस भी वीक ले लिया, लाइक मैंने ले लिया एन एच फोर ओ एच। तो जब ये दोनों आपस में रिएक्शन करेंगे तो क्या बनेगा, जब C S three C H N H four O H से रिएक्शन करेगा तो यहाँ पे बनेगा C S three C O O N H four ठीक है ना। Ammonium salt of, sodium salt of carboxyl, carboxylic acid बनता है, ऐसे ही ammonium salt of carboxylic acid बन गया, और प्लस यहाँ पर क्या बन गया, वाटर मॉलिक्यूल, प्लस यहाँ पर क्या बन गया, वाटर मॉलिक्यूल। तो जो इसका ग्राफ है वो कुछ इस तरह से आता है, देखो, क्योंकि हम यहाँ पर वीक यूज कर रहे हैं, वीक एसिड और वीक बेस हमने यूज किया हुआ है, दोनों ही चीजें वीक यूज की हुई हैं। कंडक्टेंस हमारा जो भी आएगा आप देखते हैं वो यहाँ पर कंडक्टेंस इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे हमारा वॉल्यूम ऑफ टाइट्रेंट है। तो ये वीक है ना, अगर वीक है तो जो भी वीक एसिड या वीक बेस होता है उसका ग्राफ हमेशा नीचे से स्टार्ट होता है। तो पहले तो डिप आएगी, डिप के बाद ग्रेजुअली इंक्रीज करेगा, ग्रेजुअली इंक्रीज करने के बाद यहाँ पर आपको क्या आएगा, एक एंड पॉइंट आएगा, और उसके बाद ग्राफ कांस्टेंट हो जाता है। उसके बाद ग्राफ क्या हो जाता है, कांस्टेंट हो जाएगा। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, यहाँ पर ग्राफ ऊपर की ओर नहीं जाएगा क्योंकि ये क्या है, ये एक वीक वाला आप पढ़ रहे हो। तो सबसे पहले क्या आएगी, देखो यहाँ पे फर्स्ट पार्ट डिप, फिर ये सेकंड पार्ट और ये थर्ड पार्ट, इस तरह से इसे बांट देते हैं तीन पार्ट में। तो सबसे पहले हमको डिप देखने के लिए मिल रही है, सबसे पहले हमको क्या देखने के लिए मिल रही है, एक डिप आ रही है फर्स्ट ग्राफ में, एक डिप आ रही है। डिप किस वजह से आ रही है, जो फर्स्ट पार्ट में आपके पास डिप आ रही है वो किसकी वजह से आ रही है कि यहाँ पे जो H पॉजिटिव आयन है, H positive ion replace by N H four positive ion. Acetic acid का H H पॉजिटिव किससे रिप्लेस हो रहा है, क्योंकि आप उसमें N H four positive add कर रहे हो। तो आपको पता होगा कि H पॉजिटिव आयन का कंडक्टेंस हाई होता है, एबनॉर्मली हाई होता है, और जैसे ही H पॉजिटिव की जगह NH4 पॉजिटिव आएगा तो उसका कंडक्टेंस तो लो होता है, तो यहाँ पर एक डिप आती है। डिप समझ में आ गया। उसके बाद क्या होगा, जैसे ही आप सेकंड पार्ट में जाओगे तो सेकंड पार्ट में क्या होता है, जो रिप्लेसमेंट है एसिटिक एसिड का रिप्लेसमेंट किससे हो जाता है, इस एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड था हमारे पास, एसिटिक एसिड का रिप्लेसमेंट किससे हो गया, C H three C O O N H four से। तो C H three C O N H four strong होता है, ये कैसा होता है, स्ट्रॉन्ग होता है, जबकि ये कैसा है, ये वीक है। तो देखो वीक था तो कंडक्टेंस कम है, अब वीक की जगह स्ट्रॉन्ग आ रहा है तो कंडक्टेंस हल्के हल्के बढ़ेगा, हल्के हल्के कंडक्टेंस बढ़ेगा, बढ़ गया कंडक्टेंस। इस पॉइंट पर आकर सारा का सारा एसिटिक एसिड खत्म हो गया, सारा का सारा एसिटिक एसिड क्या हो गया, खत्म हो गया। अब ये स्ट्रॉन्ग है और हमारे पास क्या है, एन एच फोर पॉजिटिव है, क्या है हमारे पास, एन एच फोर ओ एच है, ये भी एन एच फोर पॉजिटिव आयन देगा और ये भी तो एन एच फोर पॉजिटिव दे रहा है, तो स्ट्रॉन्ग वाला क्या करेगा, वीक वाले के इफेक्ट को सप्रेस कर देता है, स्ट्रॉन्ग वाला वीक वाले के इफेक्ट को सप्रेस कर देता है, तो ग्राफ क्या हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है। तो इस तरह से बनते हैं conductometric titration graph. I hope so आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। कोई भी अगर आपका डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और जो एबनॉर्मली हाई मोलर कंडक्टेंस होता है एच पॉजिटिव का, मैं उसका लिंक आपको वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगा इसके डिस्क्रिप्शन में। सो टेक केयर, पढ़ते रहिए एंड बाय बाय।